सैमसंग के किसी भी फ़ोन में प्रायोरिटी मोड कैसे बंद करें या फिर कैसे चालू करें, आइए जानते हैं। देखिए, अगर आप प्रायोरिटी मोड को बंद या चालू करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अपने गेम को ओपन करना होगा। तो कोई भी गेम को आप ओपन कर लें, जैसे यहाँ पर मैं टेंपल रन ये गेम ओपन कर लेता हूँ। गेम जैसे ओपन हो जाएगा तो नीचे से जहाँ पर बटन्स होते हैं हमारे बैक और होम के, हल्का सा स्वाइप करना है ऊपर की तरफ, इस तरीके से ये ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आपको इस आइकन पे क्लिक करना है तो हमारा गेम बूस्टर का मेन्यू आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर प्रायोरिटी मोड है, देखिए अभी प्रायोरिटी मोड ऑन है। अगर प्रायोरिटी मोड ऑन है तो आपके इनकमिंग कॉल्स और जो भी नोटिफिकेशंस होते हैं वो म्यूट हो जाएंगे, उसकी कोई भी आवाज़ आपको नहीं आएगी एक्सेप्ट अलार्म, अलार्म को छोड़ के, ठीक है। अब अगर यहाँ पर आप बंद कर देंगे तो ये बंद हो जाएगा, ठीक है। अब कोई भी कॉल करेगा तो कॉल आएगी, ठीक है। प्रायोरिटी मोड सिर्फ गेम में काम करता है, ठीक है। गेम से बाहर निकलेंगे तो ये अपने आप प्रायोरिटी मोड बंद हो जाता है वैसे भी, ठीक है। एंड अगर आपको इसे ऑन करना है तो यहीं से आपको ऊपर करना है ऐसा, और इस आइकन पे क्लिक करना है, वापस से आप प्रायोरिटी मोड ऑन यहाँ से कर सकते हैं, तो प्रायोरिटी मोड ऑन भी हो जाएगा, ठीक है।